Hello guys, good morning. Guys, हम लोग अभी GENETICS के Molecular basis of inheritance का क्विक रिवीजन कर रहे हैं। इससे पहले एक वीडियो इस चैप्टर का बना चुके हैं, जो भाई नहीं देखा है वो जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ वो जाके देख लो। हम लोग जो है यहाँ तक पूरा पर मतलब हाईलाइट कर चुके हैं, अब जो है यहाँ तक कर चुके हैं, ये सब कर चुके हैं। आज जो है हम लोग सीखेंगे कि the search for genetic material. आज यहाँ से वो पॉइंट को हम हाईलाइट करेंगे जहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना है। तो देखो कि सबसे पहले जो यहाँ से बात करेंगे हम लोग सर्च जेनेटिक मटेरियल पे जो है बात था कि जेनेटिक मटेरियल कौन सा है, ठीक है, तीन बात था, एक प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन, आरएनए, ठीक है, डीएनए, ये तीनों में ये था कि आखिर कौन सा जेनेटिक मटेरियल है, ठीक ना। तो इस पर रिसर्च हुआ, तो सबसे पहले जो रिसर्च हुआ, इस रिसर्च का नाम था क्या था, ट्रांस ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल। देखो ये ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल एक रिसर्च किया था जिसका नाम था, जो साइंटिस्ट किया था उसका नाम था फ्रेडिस, फ्रेडिस ग्रिफ्ट, ये एक नाम है इसका। और ये कब किया था, इसका डेट याद रखना है, 1928 में किया था। ट्रांसफॉर्म प्रिंसिपल कौन किया था, फ्रेडिस, और ये किस पे किया था एक्सपेरिमेंट, एक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया पे किया था जिसका नाम था स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। ये बैक्टीरिया यहाँ से यहाँ नाम है, देखो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, इस पे इन्होंने वर्क किया। तो ये, ये सारे पॉइंट यहाँ से यहाँ तक आपको पता होना चाहिए कि ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल कौन किया था और कब किया था और किस पे किया था, ये सारा पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि इन्होंने क्या किया, स्ट्रेन लिया, एस स्ट्रेन लिया, दो स्ट्रेन लिया, एक एस स्ट्रेन, ठीक है, और एक आर स्ट्रेन लिया, दो स्ट्रेन लिया। एस स्ट्रेन में क्या था कि एस स्ट्रेन में पॉलीसेकेराइड कोटेड था और इसमें पॉलीसेकेराइड अनकोटेड था। तो एक माइस पे, चूहा पे एक्सपेरिमेंट किया गया, तो इस दोनों स्ट्रेन को लेकर के किया कि इसको इंजेक्ट किया माइस पे, एस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया माइस पे, तो वो माइस डाइट मर गया मतलब कि। फिर ये, ये सब पॉइंट जो है ना, ये सब आप लोग को पता होना चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन आ दे कर देता दे देता है, ठीक है। आर स्ट्रेन से किया, ठीक है, तो वो इंजेक्ट किया, इंजेक्ट टू माइस, तो माइस जिंदा रहा। फिर उसके बाद क्या किया कि एस स्ट्रेन को हीट करके फिर माइस में ये किया, दिया, इंजेक्ट किया, तो माइस जिंदा रह गया। देखो यहाँ पर मर गया, यहाँ पर जिंदा रहा, तो यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर हीट किया, तब, तब ऐसा कंडीशन में हुआ। एक पॉइंट, ये सब पॉइंट। उसके बाद एस स्ट्रेन को और आर स्ट्रेन, दोनों स्ट्रेन को एक वन टाइम मिला दिया, तो उस टाइम क्या हो गया, नाइस ये नाई, फिर जो माइस था वो डाइट कर, डाई कर गया। ये सारी पॉइंट इसमें आप याद रख सकते हो। एस स्ट्रेन, आर स्ट्रेन, पहले याद रखना कि एस से कोई तुम्हारा दोस्त का नाम ले लो, सु, सुरेश नाम ले लो, आर से रवि नाम ले लो। पहले सर रवि, पहले सुरेश ने स्ट्रेन ये एक्सपेरिमेंट किया तो चूहा मर गया, और रवि ने किया तो नहीं मरा। फिर जो है सुरेश ने किया, हीट किया तो चूहा जिंदा रहा। फिर सुरेश और रवि दोनों मिलकर किया तो चूहा मर गया, ठीक है। इस तरह से इस पॉइंट को यहाँ से यहाँ जो जो है पॉइंट, ये सारा ये जो एक्सपेरिमेंट इसको याद करना। और ये जो एक्सपेरिमेंट था ये कौन दिया था एक्सपेरिमेंट, ये दिया था ग्रिफिथ ने दिया था, ठीक है। ये यहाँ से यहाँ ये सारे पॉइंट यहाँ से यहाँ याद होनी चाहिए, ये, ये सारे पॉइंट एक क्लियर है। आगे चलो, वही जो बताया वो सारी बात यहाँ पर वही सारा बात लिखा है, ठीक है। आगे अब देखो साइंटिस्ट जो आया कौन कौन इस यहाँ पर ये सब, ये सारा साइंटिस्ट का नाम है, ये जो साइंटिस्ट का, ये सब साइंटिस्ट का नाम याद होना चाहिए, ठीक ना। ये कब आया था ये सब याद होना चाहिए। ये लोग, इन लोग में ये था जो अभी बताया कि ये पीरोफर, ये एक protein, R D N A, R N A सब में कन्फ्यूजन था कि आखिर कौन सा जेनेटिक मटेरियल है, तो उसके लिए डिस्कवरी किया गया, ठीक है। तो यहाँ देखो कि जो प्रोटीन को, ये प्रोटेज है जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है उसको प्रोटेज बोलते हैं, ठीक है। यहाँ ये वाला पता यह होना चाहिए। उसके बाद जो आरएनए को डाइजेस्ट करता है उसको आरएनएज कहते हैं। देखो यहाँ पे ये आरएनए डाइजेस्टिंग एंजाइम, एंजाइम है सब, ये पता होना चाहिए, ठीक है। और जो डीएनए को डाइजेस्ट करता है डीएनएज बोलता है, ठीक है। देखो यहाँ पे डीएनएज, तो यहाँ पर ये सब पता। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि डी what is ये डिफरेंस, यहाँ से पढ़ो कि difference between DNase and R DNase and DNase, ये वर्ड। तो ये डीएनए जो है ये तुम्हारा जेनेटिक मटेरियल है, और ये डीएनए जो है ये एंजाइम है जो कि डीएनए को डाइजेस्टिंग करता है, ठीक है। ये ये दोनों बात पता होना चाहिए। Genetic material is the DNA. अब करा कि जेनेटिक मटेरियल डीएनए है, ठीक है। चलो अब डी यहाँ से एक नया एक्सपेरिमेंट हुआ। एक दो साइंटिस्ट आया जिसका नाम था हर्षे एंड चेस। देखो यहाँ Alfred Hershey and Martha Chase 1952 में आया, ये नाम याद होना चाहिए, ठीक है। इन्होंने जो काम किया था एक बैक्टीरिया फाज पे काम किया था। किस पे काम किया था ये भी आपको पता होना चाहिए, बैक्टीरिया फाज पे काम किया था। देखो ये बैक्टीरिया फाज है, यहाँ पे बैक्टीरिया फाज क्या है, एक जो है वायरस है, ठीक है। ये क्या है, एक वायरस है, ठीक है, एक वायरस है जो कि बैक्टीरिया को किल कर देता है, इस पे काम किया था। तो इसके बारे में देखो यहाँ पे पूरा एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, क्या किया, यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन आने का संभावना है। पहले तो ये सीक्वेंस दिया हुआ है कि सबसे पहले इन्फेक्शन, ब्लेंडिंग, सेंट्रीफ्यूगेशन ये दे देगा। यहाँ पर क्या है, ये बी सी करके आपको सीक्वेंस की पहले कौन सा किया, फिर कौन सा, फिर कौन सा। यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है, ये एक क्वेश्चन आपको पता, ये वाला याद होना चाहिए कि कैसे सीक्वेंस है, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन आपका आएगा यहाँ के फास्फोरस दिया हुआ, देखो यहाँ पे फास्फोरस कितना फास्फोरस है, बत्तीस फास्फोरस है, ठीक है। और यहाँ पर सल्फर दिया हुआ है, सल्फर, ठीक है, ये सल्फर जो दिया है ये कितना सल्फर है, ठीक है, ये सब, ये सब बात ये आप पता होना चाहिए। सल्फर थर्टी फाइव है, ठीक है, ये बात होना पता होना चाहिए। और ये एक्सपेरिमेंट जो है ये हर्सी और चेस ने किया था, ठीक है, ये किस पे किया था, बैक्टीरियोफाज पे किया था, ठीक है। यहाँ से ये वाला एक्सपेरिमेंट भी पता होना चाहिए, ये सारा क्वेश्चन आपको यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो यहाँ से पता चला कि डीएनए इज द, इस एक्सपेरिमेंट से ये पता चला कि आरएनए को और प्रोटीन को जो ये किया तो पता चला कि डीएनए ही सिर्फ एक ट्रांसफ़र हुआ दूसरे ऑर्गेनिज्म में, ठीक है। तो इससे पता चला कि DNA is the genetic material, ठीक है। अब डीएनए एंड आरएनए, अब चलो प्रॉपर्टी, डीएनए प्रॉपर्टी, कुछ कुछ इसमें वायरसेस में जो है आरएनए जो जेनेटिक मटेरियल होता है, देखो RNA is the genetic material for some example, यहाँ से ये पता है क्या क्या टबाको मोजिक में होता है वायरस, ठीक है, क्यूबी बैक्टीरियोफाज, ये ये पॉइंट यहाँ से यहाँ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि किस किस में जो है आरएनए जेनेटिक मटेरियल होता है, एक पॉइंट हो गया, ठीक है। और अब जो है डीएनए जो है क्यों हुआ कि इसको डीएनए को जेनेटिक मटेरियल माना गया और आरएनए को क्यों नहीं माना गया, तो क्यों इसका कारण जो कि ये रेप्लिकेशन करता है, ये क्या करता है, रेप्लिकेशन करता है। देखो ये रेप्लिकेशन करता है, रेप्लिकेशन का मतलब होता है कि डीएनए से ये डीएनए बन जाना, ठीक है ना, डीएनए से डीएनए बन जाना, इसको रेप्लिकेशन कहता है, ठीक है। और तुम्हारा ये क्या करता है, ये केमिकली स्टेबल होता है, डीएनए जो है केमिकली स्टे केमिकली स्ट्रक्चर स्टेबल होता है, ठीक है। और ये जो स्लो चेंज होता है, म्यूटेशन कम होता है इसमें, यदि म्यूटेशन ज़्यादा होगा तो बीमारी ज़्यादा होने का चांस रहेगा, इसलिए इसको डीएनए को माना गया जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। ये सारी बात थी, ये सब पॉइंट।